आई आपका स्वागत है मेरा नामे डॉक्टर दीपक याईकर मैं मनोविकार सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ची तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैट्टिस करता हूं पेट्विकार के काफी पेशेंट्स मेरे पास में आते रहते हैं उनके लक्षन जो है वह इस प्रकार है एक तो मुह में छाले आना धकार आना हिचकी लगना जी मचलाना कभी-कभी उल्टिया होना सीने में बहुत जलन ऐसा लगता है कि बहुत ऐसी उपर आ रहा है और बहुत ज़्यादा हो रही है पेट में ऐसा उपर के बाजिव में दर्ड होना तर्ब और अधर बारीक बारीक भारीक हर जगह होना चुटा चोड़ेश बहुत पेट में होना पेट के कैसे जो है उपर चाड़ना फिर ऐसी आप पैट फूल जाता है फिर गैस एक तो उपर से पास ह तो बहुत ज़दा लगती है उनको 5-6 वार जाना पड़ता है लैटेन इनको यहां लैटेन इसी दो दो दिन होती नहीं है कभी अंदा पच्छन बिल्कूल ही नहीं होता है उनको एसा थोड़ा भी खाया तो पेट बहुत फुल गया है और यह लोगों को काफी चीज़ चलती मतलब ज्यादा तीखा ज्यादा तेल वाला ज्यादा नमकीन ऐसे कुछ कुछ उनका रहता है specially जिए बैंगान ने खाना टमार्टव ने खाना यह चलता नहीं वह चलता नहीं इसे काफी सरे चीज़ उनको चलती नहीं खाने में भूक उनको लगती नहीं है और अपना पच्चन हुआ नहीं है और फिर उनको पराबर नीन नहीं आएंगी मूझ ठीक नहीं रहेंगा चिछटा पन रहेंगा यह लोग अकसर सभी लगाने धुर्वेट जो है मतलब पैटके जो डॉक्टर इनके तरह घुमके मेरे पास में आते हैं के पाया उंके पास में पांच पास्त खेचे दसदस फाईले लएती फाईल रहती है और उसमें सब तरह की जाच फिसमें गैस्ट्रों को बीया सब की एंडोस्कोपी है कोलोनोस्कोपी है सोनोग्राफी है फिर सब तरह की ब्लड की जांच है सब तरह की जांच उन्हें की रहती है इवन मतलब अनाच पचन होने की या मोटिलीटी है मतलब बहुत हेवी हेवी पेट हो जाता है तो उसको खाली करने के लिए दबाई है फिर एक बाद धकार आजाएंगे तो पेट हलका हो जाएंगा इसके लिए आती है दबाई तो फिर वह दबाई लोग देते रहते हैं और फिर उनको मत करता कोई मुझे टेंशन नहीं है मगर इनके दिमाग में मतलब इनके माइन में कुछ ना कुछ चालू रहता है और वो जो कारण है साइकोलोजिकल वो कारण उनके पेट विकार कर रहता है अब मांसी कौन से कारण है एक तो है बहुत ज़्यादा अप्रामानिक्ता मतलब इ इन ऑथेंटिक बिएवियर लेक्ट धोंग है कोई बनावटी पन है कोई दिखावा है कोई नाट की रंग से मतलब पेश आना है अप रामानिकता है ऐसा कुछ ना कुछ मतलब मुखोड़ा बहना हुआ है कि बहार से एक है अलग से एक है कुछ सभी छुपा है हुआ है आपार प्यार नहीं करते हुआ जासा है उसी चिदळीड है बहुत जादा है कि पैसे का problem है आपसे संबन्द पत्ति के रोभा या माबाप के हो ये कराब है पैसे में कुछ फ्रॉड किया होगा है पैसे में कुछ गलत की हिए है या माबाप से उनका connection ठीक नहीं है या फिर sex में कोई problem है मतलब sex में अपरामा निकता है sex में कुछ तभी illegal है या immoral कुछ तभी कर रहे है ऐसा कुछ न कुछ इनके दिमाग में चालू रहता है और वो जो है वो सब दिमाग का load दिमाग का tension सब पेट के उपर आता है और पेट के problem चलू रहते हैं कुछ science में मतलब scientist लोगों ने मतलब इसके पर research की वे रिवादा है कि लोगों में brain में जो serotonin level कम होती है dopamine levels जो कम होती है उसकी मात्रा brain में भी कम हो जाती है और gastrointestinal symptom system जो है उसमें भी serotonin जो द्रव है या जो endocrinal मतलब हर्मोन है उसकी मात्रा कम हो जाती है उसके वज़े से symptom आ सकते हैं सब बोला जाता है गैरेंटेंट नहीं है मतलब उसका प्रूफ नहीं है कि यह करके कारण बर ऐसे काफी सारे कारण जो है कि कारणों की वज़े से होता है लोगों को anti-depressants में देते हैं उसके साथ साथ मैं counseling करता हूं को counseling में जैसा मैंने बता है कि जो भी कारण है psychological क्या connection है वे किसके वज़े से ऐसा हो रहा है तो वह कारण हम धुनके निकालते हैं बच्पन में क्या हुआ अभी तक past में क्या हुआ कोंसी वज़े से इनका दिमाग अस्तीर है क्या हुआ हुआ ह जिसके वज़े से यह आज जो बने हुआ से बने हुआ है तो वह निकालना पड़ता है इसके साथ साथ हिपनोडिजम हम करते रहते हैं उनको self-hypnosis में सिखाता हूं सम्मोहन से उनका subconscious mind के ऊपर सूचना है दी जाती है और वहां से उनको फायदा होता है कुछ लोगों में cognitive behavior जैते रैशनल behavior therapy जैते रैशनल behavior therapy जैते है रैशनल emotive therapy है वह जैते हैं आरको थेरपी में उनको यह पूश्ते रहते हैं कि ऑने कान सा हात्सा हुआ है मतलब जैसा एक नर्क qualitative analysis की रूम में और वो सब करके मालूम पड़ता है कि वह क्या हुआ है कि इसक वह जैसे हो रहा है उ और वो अच्छा जीवन का जी सकते एक्चुली कुछ स्टीज के हिसाब से एक से दो परसेंट लोगों को यह प्राबलेम है आबादी में तो अभी 130 करोड़ है तो हमारे कितने लोग 102 मतलब 1-2 करोड़ पीपल कम से कम यह बिमारी से मतलब गरस्त होंगी कि जिनको यह प्राब करके उनका प्राब्लेम सवाल करने के में कोशिश करता हूं लोग हमारे यहां अकुला में वरे ह। न कहले हैं यहां यह दाखिल होते हैं भरती होते हैं और सब्सक्राइब करो थैंक्यू बडियो मच्छ झाल झाल झाल